दोस्तों, jaiprakash power ventures limited की बात करें तो स्टॉक लगातार बहुत ही शानदार तरीके से दौड़ रहा है और उसके पीछे वजह है इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। रिजल्ट बहुत ही ज़बरदस्त रहा इस बार और इसके बाद में यहाँ पे तेजी की संभावना बनी है। अब यहाँ पे रेटिंग एजेंसी इकरा की तरफ से थर्मल पावर प्लांट की कैपेसिटी को लेकर एक बड़ी भविष्यवाणी की गई है जो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली है। क्या है पूरी की पूरी ये खबर, उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो सबसे बड़ी चिंता थी लोगों की कि सरकार इस समय ग्रीन एनर्जी को प्रमोट करिए और इसलिए आने वाले समय थर्मल पावर प्लांट की कैपेसिटी को कम कर लिया जाएगा, तो यहाँ पे इस खबर भी जो आई है इससे बात समझ में आ रही है कि ऐसा बिल्कुल नहीं होने जा रहा है, बल्कि सरकार थर्मल पावर प्लांट की कैपेसिटी को भी बढ़ाने जा रही है और इसको लेकर ही बड़ी अपडेट है, उसको भी समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा jp power के पॉजिटिव और निगेटिव पहलू को समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो penny stock है कितना मजबूत है, क्या आने वाले समय ये थ्री डिजिट में जा सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बी एस ई सेंसेक्स की बात कर लें तो इस समय लगभग दो बजे के आसपास का टाइम है, seventy two thousand one hundred forty eight के स्तर पर जहाँ पे फाइव हंड्रेड थ्री पॉइंट की शानदार तेजी बनी हुई है। तो कल बजट में थोड़ा सा नरमी देखने को मिली, लेकिन आज बाजार ने फिर से एक शानदार तेजी की संभावना बनानी शुरू कर दी है। पॉइंट सेवन जीरो परसेंट की तेजी बनी हुई है। और निफ्टी एनर्जी में तो बहुत ही ज़बरदस्त तेजी है, thirty seven thousand nine hundred eighty four के स्तर पे one thousand seventy three point की बम्पर तेजी, यानी two point nine one percent up पर है निफ्टी एनर्जी। आज निफ्टी एनर्जी दौड़ रहा है। अब jp power की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत हुई पॉजिटिव 18.50 पर, कल की क्लोजिंग 18.15 के आसपास थी। इंट्राडे में 19.05 का हाई भी बना, काफ़ी शानदार दौड़ लगाई और जो लो है वो 18.40 का है। तो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन आज इसने किया। इस समय 18.85 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 3.86% की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें, 25 जनवरी को स्टॉक 16.10 के आसपास था, जहाँ पे 1.3% की तेजी देखने को मिली। 29 जनवरी की बात करें क्लोजिंग 16.90 के आसपास, जहाँ पे 5% के फिर से एक अच्छी तेजी देखने को मिली। और 30 जनवरी की बात करें 17.70 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 4.7% की शानदार तेजी बनी। और 31 जनवरी की बात करें स्टॉक 18.55 के आसपास, जहाँ पे 4.8% की तेजी बनी। यानी देख सकते हो कि पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में ही 15% की शानदार तेजी। और उसके बाद में 1 फरवरी को कल आई थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग, स्टॉक ने 18.15 के आसपास क्लोजिंग दी, जहाँ पे 2.2% की गिरावट देखने को मिली। तो कल काफ़ी अच्छी तेजी बनी, ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आई, लेकिन आज स्टॉक फिर से शानदार प्रदर्शन कराए। वॉल्यूम देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 14 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 22 करोड़ का वॉल्यूम था, 10 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी।
और कल 21 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम होता, 9 करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ और आज लगभग डेढ़ बजे के आसपास 10 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है। अब आप देख सकते हो कि इंट्राडे का लो जो है वो 18.40 का, लेकिन हाई 19.05 का, 52 वीक का लो 5.15 और हाई 19.20 का जो कल इसने बनाया था। तो अभी फिलहाल ऊपरी लेवल के आसपास स्टॉक आज भी है, काफ़ी शानदार एक ज़बरदस्त तेज़ी बनी हुई है। और स्टॉक की जो ऑल टाइम हाई रेंज देखें तो 143 के आसपास है। और अब जिस तरह से सिनेरियो बन रहा है ये स्टॉक उस लेवल तक वापस जा सकता है, संभावना बहुत सारी पॉजिटिव है। अब यहाँ पे बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी 3 फरवरी को यानी परसों 28,978 करोड़ के थर्मल पावर प्लांट की योजना का इनॉग्रेशन करने जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी एक योजना है। आप देखें तो एनटीपीसी बनाने जा रही है यहाँ पे थर्मल पावर प्लांट 1600 मेगावाट की। देखिए राउरकेला में फेज़ टू में यहाँ पे जिसकी कैपेसिटी एक्सपांड की जाएगी। और ये देख सकते हो कि थर्मल पावर प्लांट के लिए जो उड़ीसा में इन्वेस्टमेंट टोटल होने वाला है वो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर करोड़ का भारी भरकम निवेश होगा। तो अब ये जो लोगों के मन का जो डर था वो यहाँ पे खत्म होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि सरकार थर्मल पावर प्लांट के लिए भी भारी भरकम खर्च कर रही है। यानी ये जो रकम है ये बहुत छोटी नहीं है। इसका मतलब ये है कि आने वाले समय में सरकार भी संजीदा है कि जिस तरह से इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ रहा है उसको पूरा करने के लिए सबसे बड़ा जो जरिया वो थर्मल पावर प्लांट ही है। तो चाहे जितना भी ग्रीन एनर्जी को सपोर्ट करे, लेकिन सरकार इस सेक्टर को भी पीछे नहीं छोड़ना चाहती। तो ये जो बिजली बनेगी आप देखें तो इसकी जो सप्लाई होगी उड़ीसा, बिहार, वेस्ट बंगाल, झारखंड, गुजरात और सिक्किम को किया जाएगा। तो काफ़ी बड़ा पावर प्लांट यहाँ पे स्टैब्लिश किया जाने वाला है। तो कुल मिला के देख सकते हो ये खबर से एक बात तो समझ में आ गई है कि इस समय पावर प्लांट की कैपेसिटी को कम नहीं किया जाएगा, इसको और बढ़ाया जाएगा। अब यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज़ और निकल के आ रही है। रेटिंग एजेंसी इकरा की तरफ से जो एक अनुमान लगाया गया है कि थर्मल पावर प्लांट की जो कैपेसिटी है उसमें 69% की वृद्धि देखने को मिलेगी। जो कैपेसिटी टोटल यूटिलाइज होगी उसमें 69% की वृद्धि देखने को मिलेगी फाइनेंशियल 2025 में। तो देख सकते हो जिस तरह इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ रहा है उसको पूरा करने की वजह से तो थर्मल पावर प्लांट है वो अपनी पूरी क्षमता के साथ काम करते हुए दिखाई देंगे। और इसके पीछे वजह यह कि एक तो डिमांड बढ़ रही है इलेक्ट्रिसिटी की और साथ में limited thermal power plant capacity है, जिस वजह से पूरी क्षमता से यानी 69% की वृद्धि यहाँ पे देखने को मिल सकती है। और थर्मल पावर प्लांट के लिए जो इन्होंने अभी जो आउटलुक रखा है उसको स्टेबल रखा है। और देख सकते हो कि उनके हिसाब से थर्मल पावर प्लांट में एक हेल्दी इम्प्रूवमेंट देखने को मिल सकता है। और सरकार की तरफ से जो स्टेट डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटी डिस्कॉम और जो एक तरह से लेट पेमेंट सरचार्ज लगाया गया, इस स्कीम जो लाई गई है 2022 में, उसकी वजह से जो डिस्कॉम है वो भी अपना पेमेंट समय पे चुका पा रहे पावर प्लांट कंपनियों को, जिससे उनको बिजनेस करने में आसानी हो रही है। सरकार की जो स्कीमें हैं उसका फ़ायदा देखने को मिल रहा है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि ये रिपोर्ट कह रही है इकरा की कि आने वाले समय में थर्मल पावर प्लांट कैपेसिटी और बढ़ती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पे देखिए गिरीश कुमार कदम जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है इकरा के, उनका कहना है कि इस समय 30 गीगावाट की कैपेसिटी अंडर कंस्ट्रक्शन है थर्मल पावर प्लांट की, जो आने वाले समय कंप्लीट होगी। और दूसरे बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर के भी प्लेयर है जो इस समय थर्मल पावर प्लांट कैपेसिटी को बढ़ाने में लगे हुए हैं।
यहाँ पे इकरा ने अनुमान लगाया कि आने वाले 2030 तक 6% की ग्रोथ और देखने को मिलेगी, यानी इलेक्ट्रिसिटी डिमांड और बढ़ेगी और उसमें भले ही रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज आपको बढ़ते हुए दिखाई देगा, लेकिन जो भी इस समय डिमांड बढ़ रही है उसको पूरा करने के लिए थर्मल पावर प्लांट ही मुख्य जरिया दिखाई देगा। तो जो डिमांड बढ़ेगी उसको पूरा करने के लिए कम से कम 70 गीगावाट की कैपेसिटी को और ऐड करना होगा, यानी सरकार आने वाले समय बहुत सारे नए थर्मल पावर प्लांट शुरू करेगी। अब यहाँ पे jp power की बात करें, इस बार रिजल्ट भी बहुत ही बेहतर दिया। आप देख ही सकते हो इसका सेल्स काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। मार्च 2023 में जहाँ पे 1380 करोड़ के आसपास था, वो दिसंबर 2023 में इस बार 2190 करोड़ तक पहुँच गया है। साथ में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट ज़बरदस्त बढ़ा है। मार्च 2023 में जहाँ पे 227 करोड़ के आसपास था, वो इस बार 577 करोड़ तक पहुँच गया। ज़बरदस्त जंप देखने को मिला है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी, और लगातार ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ेगा। पिछले चार क्वार्टर में सबसे शानदार ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। अदर इनकम इस बार माइनस है 56 करोड़ की, ये इस वजह से इसने प्रॉफिट को कुछ कम किया है। 56 करोड़ जो प्रॉफिट में कम हो उसके पीछे वजह अदर इनकम माइनस में। अब यहाँ पे देख ही सकते हो कि नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखे तो मार्च 2023 में 44 करोड़ का लॉस था, इस बार 173 करोड़ का शानदार प्रॉफिट हुआ। और ये 56 करोड़ अदर इनकम माइनस नहीं होती तो ये जो प्रॉफिट है ये 200 करोड़ से भी ऊपर जाता। तो ओवरऑल देखें तो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है और इस रिजल्ट के बारे में यहाँ पे संभावना तेज़ी बनी हुई है और ये स्टॉक कमाल कर सकता है। अब एक बार कुछ बड़ी डील की तरफ चलते हैं तो सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट पर एटीन पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से five lakh seventy one thousand शेयरों की शानदार खरीदारी हुई। फिर दस बजकर बत्तीस मिनट पर एटीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से twelve lakh twenty eight thousand शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई। उसके बाद दस बजकर उनसाठ मिनट पर एटीन पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस से eight lakh seventy four thousand शेयरों की एक शानदार खरीदारी और हुई। तो फिर ग्यारह बजे एटीन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से eleven lakh twenty two thousand शेयरों की एक शानदार खरीदारी और हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट पर नाइनटीन की प्राइस से five lakh seventy nine thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो उसके बाद बारह बजकर पाँच मिनट पर नाइनटीन की प्राइस से नाइन लाख फोर्टी थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो क्लियरली आप समझ सकते हो कि काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है, जम के बड़े फंड हाउस यहाँ पे खरीदारी का जो इशारा है कि स्टॉक कमाल कर सकता है। अब यहाँ पे अगर इसकी प्रदर्शन को देखें तो काफ़ी शानदार है। मिड कैप कंपनी और पावर इंडेक्स के मुकाबले इसका प्रदर्शन अच्छा है। पिछले पाँच सालों में इसने 59% का पॉजिटिव रिटर्न दिया, जबकि बीएसई मिड कैप में 21% की तेजी बनी और पावर इंडेक्स में 27% की तेजी बनी। तो सबसे शानदार रिटर्न jp power का है। थ्री ईयर की बात करें इसने 89% का शानदार रिटर्न दिया है, जबकि मिड कैप में 27% की तेजी बनी है और बीएसई पावर इंडेक्स में 46% की तेजी बनी है। तो सबसे शानदार रिटर्न jp power का है। वन ईयर की भी बात करें इसने 171% का बम्पर रिटर्न दिया है, जबकि मिड कैप में 59% की तेजी बनी है, पावर इंडेक्स 68% दौड़ा है। तो रिटर्न जो है सबसे शानदार jp power का एक साल के हिसाब से भी। थ्री मंथ की बात करें इसने 94% का शानदार रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई मिड कैप में 25% की तेजी बनी है, बीएसई पावर इंडेक्स 47% दौड़ा। तो आप देख सकते हो रिटर्न सबसे शानदार jp power का ही है।
वन मंथ के हिसाब से भी देखें तो इसने ट्वेंटी सेवन परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है, जबकि मिड कैप में फाइव परसेंट की तेजी बनी है, पावर इंडेक्स में इलेवन परसेंट की तेजी है। तो सबसे शानदार रिटर्न jp power का है। ईयर टू डेट के हिसाब से इसने थर्टी फाइव परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई मिड कैप में फाइव परसेंट की तेजी है और पावर इंडेक्स में इलेवन परसेंट की तेजी है। ओवरऑल देखें तो पिछले पाँच साल से सबसे शानदार ये प्रदर्शन कर रहा है। ऐसे में लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करें, आने वाले समय jp power आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.